नमस्कार दोस्तों, Easy Law Ocean में आपका फिर से स्वागत है। मैं Advocate Deepak आज आपको बताऊंगा कि ex parte order, ex parte judgements क्या होते हैं, कब पारित किए जाते हैं और उनके खिलाफ एक पार्टी के पास क्या रेमेडी होती है। तो दोस्तों, जब भी कोई केस दायर होता है तो उसमें दो तरह की पार्टीज होती हैं, एक प्लेंटिफ, दूसरा डिफेंडेंट। और अगर हम हिंदी में बात करें तो जो केस करने वाले होते हैं उनको वादी, वादीगण बोला जाता है और जिनके खिलाफ केस होता है उनको उत्तरवादी या उत्तरवादी गण बोला जाता है। तो दोस्तों, उत्तरवादी गण को अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि भाई वो कोर्ट में आए, अपने पक्ष में बात रखें, अपना जवाब दाखिल करें और प्लेंटिफ के साथ साथ अपनी भी गवाही कोर्ट में दें। तो इसके लिए कोर्ट उनको नोटिस भेजता है, जिनको समन भी कहते हैं। और समन प्रक्रिया जो है कंप्लीट होती है जब, जब सर्विस कंप्लीट हो जाती है समन की, जब तामील हो जाता है समन। तो समन के तामील होने के बाद अगर उत्तरवादी या डिफेंडेंट जो है कोर्ट में पेश नहीं होते हैं अपने जवाब के लिए, वो अपना वकील पेश नहीं करते हैं, वो इन पर्सन जो है हाजिर नहीं होते हैं जवाब के लिए, तो कोर्ट उनको एक तरफा कर देता है कि भाई कोर्ट के बुलाने के बावजूद जब एक पार्टी कोर्ट में नहीं आती है तो कोर्ट उसको एक तरफा कर देता है और जो कार्रवाई आगे कोर्ट में चलनी होती है वो एक तरफा कार्रवाई चलती है, जिसमें डिफेंडेंट को जवाब देने का, अपनी गवाही देने का मौका नहीं होता है। तो दोस्तों, जब कोर्ट एक तरफा कर देता है तो प्लेंटिफ का काम बिल्कुल आसान हो जाता है और उसको सिर्फ एक तरफा गवाही देनी होती है और उसके बाद केस उसके हक में हो जाता है या डिसाइड हो जाता है मेरिट में। तो दोस्तों, अब अगर कोर्ट किसी को एक तरफा कर देती है और वो कोर्ट में पेश नहीं होता है तो उसके खिलाफ एक तरफा डिक्री पास हो जाती है, जजमेंट पास हो जाती है। तो इसी प्रकार माने कि भाई अगर कोर्ट में कोई समन जाने के बाद आ जाता है, वकील पेश कर लेता है अपना, और उसके बाद जो है लेटर ऑन गवाही की स्टेज पे, जवाब की स्टेज पे या किसी अन्य जो है मतलब सिविल सूट की स्टेज पे कोर्ट में पेश नहीं होता है, उसका वकील कोर्ट में नहीं जाता है, तो भी डिफेंडेंट जो है एक्सपार्टी हो जाते हैं और उसके खिलाफ तब भी ex parte decree judgement pass हो सकती है। और ex parte judgement decree होने के बाद जो है डिफेंडेंट के पास जो रेमेडी रहती है वो उसको सेट असाइड की रेमेडी रहती है। तो order 9 rule 13 CPC के अंतर्गत जो है डिफेंडेंट के पास रेमेडी रहती है कि वो कोर्ट में ex parte order जो जजमेंट डिक्री है उसको सेट असाइड कराने की दरखास्त दे सकता है और मुकदमे में शामिल हो सकता है। अगर कोर्ट को लगता है कि भाई इसका रीज़न जो है जेन्युइन है जिसके कारण वो कोर्ट में पेश नहीं हुआ, तो कोर्ट उसकी जो ex parte order है उसको सेट असाइड कर देता है और कोर्ट में जो मुकदमे में उसको उसी स्टेज पे जो है ज्वाइन करा लेता है। तो इस प्रकार जो है ex parte order set aside हो जाता है।
और इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। आपको अब पता है कि भाई अगर आपके खिलाफ कोई केस दायर कर देता है और आप कोर्ट में पेश नहीं होते हैं तो आपके खिलाफ क्या क्या कार्रवाई होती है। साथ ही हम बात करें कि भाई ex parte order जो है सिर्फ सिविल केसेस के रिगार्डिंग होता है, और अगर कोई केस ऐसा है जो फौजदारी है तो उसमें बाकायदा अगर जमानत होने के बाद कोई जो पेशी पे नहीं जाता तो वहाँ पे ex parte order ना होने की बजाय वहाँ उसके एक्यूज्ड के वारंट इशू हो जाते हैं। तो ऐसा मन में कोई संशय नहीं होना चाहिए कि भाई किसी क्रिमिनल कंप्लेंट में, प्राइवेट कंप्लेंट में, किसी एफआईआर केस में एक्यूज्ड यूँ सोचे कि भाई ex parte order होता है तो होता रहे और मैं पेश नहीं होता। वहाँ पे ex parte order नहीं होते, वहाँ पे वारंट इशू हो जाते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको जानकारी सही लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.